Hello everyone, I hope आप सब बढ़िया होंगे। कल ही मैंने एक्सपायरी के लिए ऑलरेडी लेवल वीडियो में शेयर कर दिए हैं। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा है काइंडली आई बटन पे जाके वीडियो को देख सकते हैं। आज मैं सिर्फ एक्सपायरी से पहले वीडियो इसलिए बना रहा हूं ताकि मैं आपके साथ ऐसी strategy शेयर कर सकूं जिससे आप लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट profit कमा सकते हैं। छोटा बड़ा या कम या ज्यादा ये तो आपके इंप्लीमेंटेशन पे डिपेंड करेगा, बट आप कुछ ना कुछ फॉर श्योर कर सकते हैं। तो डायरेक्टली स्क्रीन पे लेके चलते हैं। अभी तक जितने भी लोग हमसे जुड़ रहे हैं वो सिंपली हमारे मोटिवेशन के लिए हमें सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर एक स्ट्रेटेजीज की वीडियोस या फिर डेली एनालिसिस की वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। अब देखिए डायरेक्टली अगर मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलूं और ऑलमोस्ट 15 मिनट का हम एनालिसिस कर लेते हैं, 5 मिनट में भी आप कर सकते हैं। अब देखिए इस क्लोजिंग कल कहां आया हमें 17,760 के आसपास। लेवल्स आपको ऑलरेडी वीडियो में मिल चुके हैं, तो लेवल्स पे हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ फोकस करेंगे स्ट्रेटेजीज पे और उससे कैसे हम profit बना सकते हैं। अभी मैं बात करूंगा निफ्टी के अंदर, आप बैंक निफ्टी में भी कॉपी कर सकते हैं, चाहे हम बैंक निफ्टी में भी डिस्कस कर सकते हैं। अभी देखिए सबसे पहले स्ट्रेटेजीज को हम क्या बोलेंगे, आपने क्या करना है फर्स्ट स्टेप में अगर बताऊं, आप जैसे ही मार्केट खुलेगा 9:15 पे, उसके बाद आपने क्या करना है, चार्ट को 15 मिनट से चेंज कर देना है 3 मिनट्स में। कितने मिनट्स में? 3 मिनट्स में। जैसे ही आप 3 मिनट्स में चेंज कर देंगे तो आपके पास एक कैंडल कंप्लीट हो चुका होगा 3 मिनट्स का। That means market खुला 9:15 को, अब फर्स्ट कैंडल पूरा कब होगा 9:18 पे। अब 18 पे कलर जो कैंडल का होगा अगर वो ग्रीन होगा, ठीक है, अगर वो ग्रीन होगा तो आप लोग क्या करेंगे, ऊपर साइड में एंट्री ले लेंगे। अगर वो रेड होगा तो आप डाउन साइड के लिए एंट्री ले लेंगे। एक स्कैल्पिंग को small अमाउंट में कैसे परफेक्टली यूज किया जा सकता है उसके लिए ये बेस वीडियो है। स्कैल्पिंग पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है किस तरह से आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, और चाहे आप बिगिनर हैं चाहे एक्सपर्ट हैं तो उसके वीडियोस भी आपको आई बटन पे मिल जाएंगे। अब स्कैल्पिंग का एडवांस है ये थोड़ा सा कि टाइमिंग कैसे यूज करना है। 9:18 के बाद आपकी एंट्री हो गई। एंट्री होने के बाद आप लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट कैंडल अगर रेड बन रहा है सपोज करिए, उस कैंडल में मैं यहां पे कैंडल ड्रॉ कर लेता हूं, हम एग्जांपल ले लेते हैं ग्रीन कैंडल का। अब ग्रीन कैंडल बन चुका है तो इसका मतलब यह है यहां पे ओपनिंग है, यहां पे क्लोजिंग है, यहां पे हाई है और यहां पे क्या है, लो है। अब कैंडल का यह इस तरह से चल रहा है तो हमारा क्या है, यहां पे एंट्री हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट कैंडल हो सकता है रेड बने, मैं मान लेता हूं रेड कैंडल क्या बन रहा है, रेड बन रहा है, तो ऊपर क्या आ गया ओपनिंग, नीचे क्या आ गया क्लोजिंग। हम क्या करेंगे, हम जो ये फर्स्ट कैंडल 3 मिनट्स का बन रहा है उस कैंडल का जो लो है, उस कैंडल का जो लो है वहां पे क्या करेंगे हम एसएल लगा लेंगे, ठीक है। अगर ये कैंडल का साइज, ये कैंडल का साइज निफ्टी की बात कर रहा हूं मैं, 50 प्लस पॉइंट्स का है तो आप क्या करेंगे, तो आप ओपनिंग को एसएल लेंगे, बिकॉज हम बहुत बड़ा लॉस नहीं ले सकते ना, हमें क्या करना है, लॉस मिनिमम करना है। अगर 50 प्लस पॉइंट्स का है तो बड़ा कैंडल होगा, हम एसएल कहां देंगे, ओपनिंग पे। अगर लेस देन 50 पॉइंट्स का है तो हम एसएल कहां देंगे, लो पे। अब हो सकता है नेक्स्ट कैंडल रेड बने, उसके बाद एक और कैंडल क्या बनेगा, हो सकता है ग्रीन बन जाए। तो आपने क्या करना है, हर एक कैंडल पे, नेक्स्ट कैंडल पे आपने क्या करना है, वेट करना है। अगर ये कैंडल का हाई प्रीवियस कैंडल जिसको देख के आपने एंट्री करा है उसको बीट कर रहा है, मींस कि इसका हाई और इस कैंडल का हाई ऊपर निकल गया है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, अपने एसएल को ट्रेल कर लेंगे। कहां पे, ओपनिंग में। अगर आपका लो पे था, अगर ओपनिंग पे पहले ही था तो कहां पे, रीसेट कैंडल के लो पे। ध्यान रखिएगा सीक्वेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है इसमें। सबसे अगेन मैं रिपीट कर लेता हूं, सबसे पहले क्या है, कैंडल है, कैंडल के अंदर क्या है, ओपनिंग है, फिर क्लोजिंग है। हम अपसाइड का कर रहे हैं, अगेन इसका रिवर्स 100% होगा तो वो डाउनसाइड होगा, ऑब्वियस है, आप लोगों को इतना तो क्लियर हो चुका होगा। अब ये लो है, ये हाई है। अब नेक्स्ट कैंडल क्या है, ये नेक्स्ट कैंडल है। अब इसका एक बॉडी होगा, इसकी एक शेडो होगी। अब ये फिर से क्या है, मैं इसको रेड मान लेता हूं, ठीक है। इसको रेड मानेंगे तो क्या होगा, ओपनिंग ऊपर हो गया, क्लोजिंग नीचे आ गया, और ये क्या आ गया, लो आ गया, ये हाई आ गया। अब मैं क्या बोल रहा हूं, अगर आपका एसएल यहां पे है और ये कैंडल रेड बन गया है तो आपने क्या करना है, यहां पे ट्रेल कर लेना है इस कैंडल कब, जब ये जो हाई है ये इसके बराबर ना हो, इससे ऊपर हो, ठीक है। अब आपने कर लिया हाई। अब दूसरी कंडीशन, अगर आपकी ये कैंडल 50 प्लस पॉइंट्स की है तो आपने क्या करना है, यहां से उठा के इसको अब ले आना है इसके लो पे। इन दोनों में भी डिफरेंस होगा, तो इसके लो पे आप ले आए तो अब आपका एसएल कहां आ गया, यहां पे आ गया। कंडीशन क्लियर है। अब सिमिलरली थर्ड कैंडल बन रहा है ग्रीन, थर्ड कैंडल क्या बन रहा है, ग्रीन बन रहा है, उसका ओपनिंग कहां आएगा हमारा, ऑलमोस्ट यहां पे आएगा, इसके क्लोजिंग के आसपास, ठीक है। अब वो ग्रीन बन गया, अब ये और ऊपर चलेगी। अब आपने क्या करना है, पास कर देना है। अब एसएल यहां था, अब इसके क्लोजिंग पे एसएल आ गया। अगर क्लोजिंग पे है तो कहां पे जाएगा, शेडो पे जाएगा। सिंपल सीक्वेंस है। अगर आप एसएल शेडो पे लगा रहे हैं, लो पे लगा रहे हैं, तो आपने ओपनिंग पे ले आना है। अगर ओपनिंग पे ऑलरेडी है तो आपने कहां ले आना है, रिसेंट कैंडल के लो पे ले आना है। अगर रिसेंट कैंडल के लो पे है तो आपने कहां ले आना है, रिसेंट कैंडल के ओपनिंग पे लेना है। और इस तरह से आपने क्या करता रहना है, इसको ट्रेल करते जाना है। I can give you guarantee, भले ही आपकी तीन कैंडल या चार कैंडल बाद एसएल हिट होगा, इस केस में आपका एग्जिट होगा सिर्फ और सिर्फ एसएल से, आपने एग्जिट लेना ही नहीं है। अगर आपने एग्जिट ले लिया तो वो आपकी बेवकूफी होगी, गलती होगी, बिकॉज हम एसएल इतना छोटा रख रहे हैं, अगर हम दे भी देंगे तो कोई परवाह नहीं हमें, बिकॉज एक भी एसएल अगर हमारे फेवर में आ गया या फिर एक भी कैंडल हमारे फेवर में आ गई तो ऑलरेडी हमारा जो एसएल है वो हमारे बाइंग प्राइस पे आ जाता है, तो हम नो प्रॉफिट नो लॉस में तो आ गए, उसके बाद हम क्यों टेंशन लें। तो यहां से आप देखेंगे शुरू में या मैं आपको अगर थोड़ा सा चार्ट को क्लियर करके दिखाने की कोशिश करूं तो आप लोग इस स्ट्रेटेजी को इतना बिलीव करेंगे। यहां पे देखिए थ्री मिनट्स की कैंडल है, यहां पे एंट्री हो गया हमारा, फर्स्ट एसएल मेरा यहां आ गया। इस तरह से मैं ट्रेल करता गया, करता गया, करता गया। अब कौन सी कैंडल मेरे को ऐसा लग रही है जो प्रीवियस कैंडल से लो है, और भी मैं इसको आपको जूम करके दिखाने की कोशिश करूं तो यहां पे जाके ऑलमोस्ट कहां पे ये जो रेंज देखो, इस रेंज में समवेयर मेरा एसएल हिट होगा, ठीक है। निकलना हमने एसएल से, ये क्लियर है। अब यहां से देखिए ये है, मैं इसको भी क्लियर कर देता हूं, थोड़ा जूम कर देता हूं ताकि पॉइंट्स में हमें एग्जैक्टली पता लग जाए कि हमें कितने पॉइंट्स मिले इसमें। यहां पे देखिएगा आप, एंट्री हमारा ये हो गया और हमारा एसएल हिट हुआ यहां पे। अब देखिए 17,440 से लेके 17,470, 30 पॉइंट्स मिल गए मुझे कितने देर में, 1 2 3, 9 टू 12 मिनट्स के अंदर, 3 टू 4 कैंडल्स के अंदर। और ऐसा आपने ये तो चलो यहां पे क्विकली मूव हो गया, कई बारी देखो यहां पे देखो आप इधर देखिएगा आप, यहां पे first candle reverse SL hit, SL गया, बहुत छोटा एसएल गया। अब रेड कैंडल बन गया, अब ग्रीन बन गया। अब ग्रीन में आपने अपसाइड एंट्री ले लिया और इसका लो इसको ब्रेक नहीं कर पाया। और सीक्वेंस देखिएगा कहां पे ये जाके मेरा एसएल हिट हुआ, 17,170 से डायरेक्टली 17,270, ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स। कितनी देर में, 1 2 3 4 5, 5 to 6 candle, that means 15 से 18 मिनट के अंदर आपने कितने पॉइंट्स कैप्चर कर लिए, 100 पॉइंट्स। कोई थीटा की टेंशन नहीं, कोई टाइम की टेंशन नहीं, कोई ऑप्शन सेलिंग की टेंशन नहीं। बहुत कम प्रीमियम में बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट्स आप इस स्ट्रेटेजी के साथ बना सकते हैं। ये स्कैल्पिंग का रूल है। एक चीज आपने इसमें ध्यान देनी है, वो मैंने स्कैल्पिंग वाली वीडियो में ऑलरेडी बता दी है, मैं रिपीट कर लेता हूं। आपने टाइमिंग का ध्यान देना है। आप 10:15 के बाद इस स्ट्रेटेजीज को यूज मत करिएगा और 1:30 से पहले इस स्ट्रेटेजीज को यूज मत करिएगा, because बीच के जो आवर्स होते हैं वॉलेटिलिटी कम रहता है। हमें कैप्चर क्या करनी है, वॉलेटिलिटी कैप्चर करनी है। तो अल्टीमेटली स्कैल्पिंग का रूल ही है, वॉलेटिलिटी जितना ज्यादा होगा उतना आपके फेवर में आ सकता है। सिर्फ कंट्रोल क्या करना है, स्टॉप लॉस। तो ये स्ट्रेटेजी जो मैं आपको दे रहा हूं आपको पेड ग्रुप में भी नहीं मिलेगी, ये मेरी खुद की एक्सपीरियंस करी हुई स्ट्रेटेजी है और मैं आपको गारंटी देता हूं आपको 100% प्रॉफिट हो सकता है अगर आप एसएल को सही से यूज कर लें। एक एसएल जाएगा बट आपको 2-3 बार तो दिन में मौके मिलेंगे ही मिलेंगे जिससे आप बड़े से बड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो I hope आपको ये स्ट्रेटेजी समझ आ गई होगी, क्लियर हो चुकी होगी। अगर आपको स्टिल कोई कंफ्यूजन है, एक्सपायरी कल होने वाला है, तो आप कमेंट करिए, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, आपको जल्द से जल्द रिप्लाई मिलेंगे और कोशिश करूंगा आपको ये स्ट्रेटेजी 100% वैसे ही समझ आए जैसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो चलिए मिलते हैं कल एक्सपायरी पे। और जाते जाते राइट साइड में स्कैल्पिंग के पार्ट 1 और पार्ट 2 की वीडियो का लिंक लगा रहा हूं, दोनों वीडियो देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप बेसिक क्लियर नहीं करेंगे तो ये स्ट्रेटेजी समझना थोड़ा सा मुश्किल आपके लिए हो सकता है। तो मिलते हैं कल लाइव एक्सपायरी पे, तब तक के लिए take care and thank you.